पहला सवाल गारे हिरा कि सहर में मौजूद है आपके उप्सन है ये A. रियाद B. मदीना C. मक्का D. यसरब आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है C. गारे हिरा मक्का सहर में मौजूद है दूसरा सवाल कुरान सरीफ के आखरी पारे में कितनी सूर्टे हैं आपके उप्सन है ये A. तीज़ बी बत्तिस C. पैंटिस D. सेंटिस आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है D. कुरान सरीफ के आखरी पारे में 37 सूर्टे हैं तीसरा सवाल सूरे रहमान कुरान सरीफ के कौन से पारे में मौजूद है आपके उप्सन है ये A. पांचवे पारे में B. दसवे पारे में C. सत्रवे पारे में D. सत्ताइसवे पारे में आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है डी सूरे रह्मान कुरान सरीफ के 27 पारे में मौजूद है चौता सवाल पहले निकाह के वक्त मुहम्मद ﷺ की अमर कितनी थी आपके उप्सन है ये A. 18 साल B. 20 साल C. 25 साल D. 30 साल आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है C. पहले निकाह के वक्त मुहम्मद ﷺ की उमर 25 साल थी पांचवा सवाल मुहम्मद ﷺ की पहली बीबी का नाम क्या था? आपके उप्सन है ये A. अजरत अईशा रजी अल्लह थाला अन्हूM आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है बी मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم की पहली बीबी का नाम हजरत खदीजा रजियल्लाह अन्हु था छटा सवाल हजरत अली रजियल्लाह अन्हु मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के कौन थे आपके उप्सन है ये A. भाई, B. बेटे, C. दामाद, D. नवासे आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है C. हजरत अली रजियल्लाह अन्हु मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के दामाद थे साथवा सवाल मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के कितने चाचा थे आपके उप्सन है ये A. साथ, B. बारा, C. तेहरा, D. पंद्रा आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है B. मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के बारा चाचा थे आठवा सवाल मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के कितने नवासे थे आपके उप्सन है ये A. दो, B. तीन, C. चार, D. पांच आपका टाइम सुरू होता है अब सही जवाब है B. मुहमद صلی اللہ علیہ وسلم के तीन नवासे थे नमबर एक हजरत इमाम हसन, नमबर दो, हजरत इमाम हुसेन, नमबर तीन, हजरत इमाम महसिन उम्मीद हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक से जरूर करें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारी हुसला अभजाई के लिए इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें चलिए दोस्तों मिलते हैं इंशालला एक और नई वीडियो के साथ जब तक आप इन दोने वीडियोस में से किसी एक वीडियो को देख सकते हो